हाय एवरीवन, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में वेल TAROT एंड एस्ट्रोलॉजी। आज की हमारी ये रीडिंग रहने वाली है कि क्या आपके पार्टनर आपसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं, ठीक है, या फिर वो सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं या उनके लिए रिलेशनशिप कुछ भी नहीं है। तो क्या चीज़ है आज हम उन कार्ड्स के थ्रू पता लगाएंगे। इस रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले, अब ये एक love reading है तो अपने पार्टनर के बारे में सोचते हो, अपने पर्सन के बारे में सोचते हो, आप एक पाइल सेलेक्ट करेंगे। This is pile number one जो कि smoky crystal है। This is pile number two जो कि black tourmaline है। इनमें से आप अपने लिए क्रिस्टल सेलेक्ट करें। टाइम पाइल में मैं टाइम स्टैम्प दे दूंगी जिसके अंदर आप चेकआउट कर सकते हैं। साथ में अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक शेयर करें इस वीडियो को, कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपके साथ रेजोनेट करी कि नहीं करी, ठीक है। और अगर आप मुझसे TAROT सेशन बुक करवाना चाहते हैं, love, करियर, एनी एस्पेक्ट पर, हेल्थ एस्पेक्ट पर, फाइनेंसेस एस्पेक्ट पर, तो आप मेरी टीम का नंबर भी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। मुझे बाकी सोशल साइट्स पर आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो अब ये सारी चीज़ें आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। मेरी वेबसाइट पर भी आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इस रीडिंग को स्टार्ट करते हैं जो कि एक क्विक रीडिंग रहेगी। तब तक मैं पाइल नंबर टू को साइड में रखती हूँ and those who have selected the smoky crystal, हम उनके लिए चेक करते हैं कि उनके लिए क्या रीडिंग है, ठीक है। तो please divine, please help my viewers to know कि क्या उनके पार्टनर उनसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। Please divine, please help my viewers to know. The first card is okay, so the card is not that positive. Let's check out one message card. So please divine, please help my viewers to know कि क्या उनके पार्टनर उनसे सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। The first card is voice, the second card is of expressing emotions, and the third card is on, off, in and out situation. Okay, so यहाँ पर मुझे चांसेस दिख रहे हैं जिन्होंने भी पाइल नंबर वन सेलेक्ट करा। देखो यहाँ पर there is a no basic reason यहाँ पर मुझे दिख रहा है। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो आपसे सच्चा प्यार नहीं करते हैं, लेकिन शायद उनके पास्ट में कोई था, ठीक है, जो जिनके साथ वो बहुत ज़्यादा अटैच हुए थे, जिनको वो शायद छोड़ना नहीं चाह रहे थे, या फिर मैं ये चीज़ कहूँ कि वो उनमें आज भी इतने ज़्यादा उस पर्सन की तरफ अटैच्ड हैं कि वो अपने अंदर किसी को या किसी और के एक्सप्रेशंस को, किसी और के इमोशंस को अपने अंदर एंटर ही नहीं करने देना चाह रहे। वो ये चाह ही नहीं रहे कि वो किसी और के बारे में सोचे भी उनके बिना, और वो उस चीज़ को एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कि वो आगे मूव करना चाह रहे हैं, क्योंकि वो आगे मूव नहीं कर पा रहे हैं अपने पास्ट रिलेशनशिप की वजह से, ठीक है। वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर कर बैठे हुए हैं अपने पास्ट रिलेशनशिप की वजह से, ठीक है। जिस रीज़न की वजह से आपको भी ये चीज़ फील होती है कि वो अपने इमोशंस को प्रॉपरली एक्सप्रेस नहीं करते आपके साथ, राइट। तो मैं यहाँ पर no, of course this is the card of a no, but मैं ये चीज़ कहूँगी कि शायद वो अपने पास्ट के रिलेशनशिप को ज़्यादा लव करते थे या फिर अपने पास्ट में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, ठीक है, या उनके पास्ट में कुछ ऐसा हुआ है जिस वजह से वो रिलेशनशिप में आगे मूव ही नहीं करना चाहते। अगर हम यहाँ पर देखें तो उनका हार्ट चक्रा भी ब्लॉक्ड है, ठीक है। And it is very necessary for you कि आप एक्सप्रेस करें अपने इमोशंस और उनके इमोशंस को जानने की कोशिश करें। It's all you need to voice, कहना, बात करना उनसे, ठीक है, उनको समझाना, क्योंकि जो अभी आपकी सिचुएशन चल रही है वाज ऑन एंड ऑफ, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप उन्हें कॉल करते हो, मैसेज करते हो, रिसीव नहीं करते हैं वो, ठीक है, या फिर कई बार तो बहुत अच्छे से आपसे बात करते हैं तो कई बार बिल्कुल भी आपसे अच्छे से नहीं बात करते हैं। तो ये on and off, in and out वाली सिचुएशन आपके रिलेशनशिप में ऑलमोस्ट चलती रहती है, जिस वजह से आप क्लैरिटी नहीं पा पा रहे हो कि वो जनरली आपसे लव करते हैं या नहीं, ठीक है। मैं यहाँ पर ऑफ कोर्स ये चीज़ कहूँगी कि जब तक वो इस रिलेशनशिप से बाहर नहीं निकलेंगे, जब तक वो इस नो की सिचुएशन से बाहर नहीं निकलेंगे, अपने पास्ट से बाहर नहीं निकलेंगे, तब तक वो किसी और को लाइक या लव नहीं कर पाएंगे। ऐसे पर्सन को let go करना पड़ेगा जो कुछ भी उनके पास्ट में हुआ है या पास्ट के उनके रिलेशनशिप जैसे भी रहे हैं। ये कार्ड अब आपकी तरफ से या उनकी तरफ से, आप जाने, ठीक है। तो this is all for about the reading for pile number one. Okay, and अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करिए, let me know in the messages. Okay, so जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट करा, सो let us check कि उनके पार्टनर उनको लव करते हैं या नहीं, सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। तो please divine, please help my viewers to know कि क्या उनके पार्टनर, उनके पर्सन उन्हें सच्चा प्यार करते हैं या नहीं। Oh my God, the card of Empress is here. Beautiful card. Okay, so let us check through the cards. A message card, a new beginning, influence, stable mindset. Okay. So such a beautiful reading. वो कहीं ना कहीं आपके बारे में बहुत सोचते हैं। और यस, मैं यहाँ पर ये कहूँगी कि बिल्कुल जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट करा था, बिल्कुल उनके पार्टनर, उनके पर्सन उनसे सच्चा प्यार करते हैं, उनकी केयर करते हैं, because this is the motherhood kind of a card. यानी वो कहीं ना कहीं आपसे इतना प्यार करते हैं जितना वो अपने पेरेंट्स से, अपनी मॉम से, ठीक है, जैसा वो उनके लिए फील करते हैं, अपनी फैमिली के लिए जैसे वो केयर करते हैं, उतनी केयर शायद आपके लिए भी करते हैं, ठीक है। और वो आपको कॉल करते हैं, आपको मैसेज करना, आपसे बात करना उन्हें बहुत पसंद है, ठीक है। और आपके साथ काफ़ी कंपैटिबिलिटी उनकी अच्छी बैठती है और आप दोनों एक साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कहीं ना कहीं फील करते हो।
ठीक है। और साथ में ये चीज़ भी है, वो आपके साथ एक स्टेबल रिलेशनशिप देखते हैं, वो चाहते हैं कि आपके साथ एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप या फिर एक स्टेबल रिलेशनशिप को लेकर जाएं। तो जिन्होंने बिल्कुल पाइल नंबर टू सेलेक्ट करा, I will say that yes, उनके पार्टनर उन्हें बहुत प्यार करते हैं, as a family, as a mother, as a parents, वो उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। नहीं तो कई सिचुएशन में वैसे मुझे इन्फ्लुएंस भी दिख रहा है यहाँ पर, तो maybe there can be a one point यहाँ पर, जैसे कि इन्फ्लुएंस का कार्ड करा है। I am definitely going to pick one more card कि इन्फ्लुएंस का क्यों कार्ड पिक होकर आया है। तो please divine, please help me know कि इन्फ्लुएंस का कार्ड उठकर क्यों आया है। It's a stalker kind of a card, okay. So यहाँ पर मैं ये चीज़ कहूँगी कि मे बी यहाँ पर ये सिचुएशन है, या तो आपके रिलेशनशिप में कोई लेडी इन्फ्लुएंस बहुत है पेरेंट्स की तरफ से, इट्स नॉट समवन आउटसाइड, कोई थर्ड पार्टी इन्फ्लुएंस नहीं है, ये सिर्फ इन्फ्लुएंस है। यानी कोई आपके पर्सन में मे बी या तो नेगेटिविटी भर रहा है, मे बी कोई फैमिली की साइड से, तो एक पॉइंट यहाँ पर ये भी चीज़ होता है। लेकिन आपका पार्टनर उस इन्फ्लुएंस से इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं है, बिकॉज ही स्टॉक्स यू. आपको देखना, आपके बारे में सोचना, आप कब क्या कर रहे हो वो जानना चाह रहे हैं, वो देखना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ऑफ कोर्स वो उसका इतना इफेक्ट यहाँ पर मुझे नहीं दिखा। तो I will say that yes, new beginning में भी वो अपनी आपके साथ एक नई शुरुआत देखते हैं, वो चाहते हैं कि आपके साथ एक नई, एक अच्छी बिगनिंग रहे। आपके साथ जब वो रहते हैं तो वो एक बहुत अच्छा महसूस करते हैं, स्ट्रेस नहीं रहता, बिल्कुल भी एंग्जाइटी उन्हें नहीं रहती है, उन्हें हर चीज़ वो भुलाकर वो सिर्फ आपके साथ रहना चाहते हैं, आपके साथ बात करना चाहते हैं, आपके साथ अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना चाहते हैं। और बेसिकली उनका बिल्कुल स्टेबल माइंडसेट है आपको लेकर, यानी कहीं ना कहीं वो ये चीज़ सोचते हैं कि आपके साथ जो उनकी एक लाइफ है, ठीक है, आपके साथ आपको लेकर वो बिल्कुल भी एक होता है ना कन्फ्यूजन वाली स्टेट, तो यहाँ पर मुझे वो कन्फ्यूजन वाली स्टेट नहीं दिखी। यहाँ पर मुझे स्टेबल माइंडसेट दिखा है उनका, यानी वो बिल्कुल क्लियर हैं अपने माइंड से कि हाँ मैं इस पर्सन से लव करता हूँ, ये पर्सन मेरे लिए सब कुछ है, एज अ फैमिली है, एज अ पेरेंट है, ठीक है। वो कोई कुछ भी कहे लेकिन वो उनका माइंड को बदल नहीं सकते, राइट। स्टेबल माइंडसेट उनका है, चाहे कोई इन्फ्लुएंस हो चाहे ना हो, because for some people I can see this influence from their parent side और from some of their friend side. Anyhow there can be some for influence can be there, लेकिन ये स्टेबल माइंडसेट एक बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है, यानी कोई कुछ भी कहे उससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, वो आपसे लव करते हैं and that is more important thing for him और हर, ठीक है। So that is the reading for pile number two. Really hope अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करती है, hit a like button and do let me know in the comments, share it with your friends. Thank you so much.